हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव आपका pregnancy tips and advice channel पर स्वागत करती हूँ। मुझसे कमेंट बॉक्स में कई बार पूछा जाता है कि मैम मैं Pregnancy कंसीव करना चाहती हूँ, तो ऐसे में रिलेशन बनाने के बाद सब कुछ बाहर निकल जाता है, क्या मैं बस इसी वजह से Pregnancy कंसीव नहीं कर पा रही हूँ? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Relation के बाद सब कुछ बाहर क्यों आ जाता है, और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि Relation के बाद सब कुछ बाहर निकल जाने से क्या Pregnancy पर कोई असर पड़ता भी है या फिर नहीं पड़ता। तो आप मेरा ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि कई लेडीज़ मुझसे पूछती हैं कि वो Pregnancy कंसीव करना चाहती हैं, तो इसके लिए जब वो रिलेशन बनाती हैं तो Relation के बाद सब कुछ बाहर निकल जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि Relation के बाद जो भी बाहर निकलता है वो सीमन का वाटर होता है, ना कि स्पर्म। देखिए, स्पर्म सीमन के वाटर के अंदर रहते हैं और जब Relation के बाद सीमन रिलीज होता है तो स्पर्म उसमें से निकलकर एग को फर्टाइल करने के लिए आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप अपने दिमाग से ये बात बिल्कुल निकाल दीजिए कि Relation के बाद सब कुछ बाहर निकल जाने के बाद आप Pregnancy कंसीव नहीं कर सकती हैं। Relation के बाद सब कुछ बाहर निकल जाने के बाद भी आप Pregnancy कंसीव कर पाएंगी, क्योंकि सिर्फ एक हेल्दी स्पर्म आपके एग को फर्टाइल कर देगा और आपकी Pregnancy कंसीव हो जाएगी। लेकिन मैं ये ज़रूर सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप Pregnancy कंसीव करना चाहती हैं तब आप रिलेशन अपने ओव्यूलेशन पीरियड में ही बनाएं और रिलेशन बनाने के बाद लेग अप the wall की पोजीशन ज़रूर होल्ड करें। इससे Relation के बाद सब कुछ बाहर नहीं निकलेगा और अगर निकल भी जाता है तो उसके लिए भी आपको कुछ चीज़ों का सेवन करना पड़ेगा, जिससे ये परेशानी भी दूर हो जाएगी। Leg up the wall position में भी सीमन का वाटर निकल रहा है तो आपको अपने पार्टनर को Vaidhnath का Keshari Kalp Chyawanprash सुबह और शाम के वक्त ब्रेकफास्ट के बाद और डिनर के बाद एक चम्मच च्यवनप्राश आधा ग्लास गुनगुने दूध के साथ देना शुरू कर दें और Makka Root Powder के कैप्सूल खरीद लें और एक कैप्सूल आपको हर रोज़ दिन में एक बार अपने पार्टनर को देना है। इससे मेल के अंदर सीमन गाढ़ा हो जाएगा और वो बाहर नहीं निकलेगा। मैंने जो भी प्रोडक्ट्स आपको बताए हैं उनका अमेजन परचेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप चाहें तो वहां से भी उन्हें खरीद सकते हैं। तो यही थी आज की छोटी सी इंफॉर्मेटिव वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं पूरी कोशिश करूंगी आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई करने की। मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।